नमस्कार गाइस, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है। बात करेंगे कल मार्केट Gap Up ओपन होगा, गैप डाउन होगा। जैसा कि गाइस परफेक्टली आज मार्केट में Gap Up ओपन हुआ। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि आईसीआईसीआई के अच्छे रिजल्ट आने की वजह से मार्केट Gap Up हुआ। नहीं, जैसा मैंने प्राइस एक्शन आपको दिखाया था गाइस, मार्केट ने परफेक्टली वैसे ही Gap Up दिखाया आपको। मार्केट Gap Up होता है, गैप फिलिंग करके फिर आज का हाई तोड़ता है। हाई तोड़ने के बाद परफेक्टली आज मार्केट एक ट्रेंड को टच करके फिर से वापस डाउन आने की कोशिश कर रहा है। कंटिन्यू आपको पहले ही बताया था गाइस, मार्केट को प्राइस एक्शन को फॉलो करना पड़ेगा। मार्केट कुछ भी कर ले, मार्केट को प्राइस एक्शन को फॉलो करता है तो गाइस यहां पे मार्केट ने जो रिवर्सल दिया परफेक्टली मार्केट ने प्लान किया है। कल है Finnifty की एक्सपायरी, यहां पे ग्लोबल मार्केट को भी देखेंगे। आज हमने क्या प्लान किया live प्रूफ के साथ दिखाऊंगा गाइस। मैंने आपको ऑलरेडी बताया था फ्राइडे के दिन, यहां पे आप देखेंगे फ्राइडे का डे का मैं अगर मैं लेके आता हूं फ्राइडे, यहां पे गाइस आप देखिएगा मैंने आपको फ्राइडे के दिन आपको पहले ही बता दिया कि मार्केट के क्या सेंटीमेंट है भैया। यहां पे आप देखेंगे तीन बज के सात मिनट पे इवनिंग में मार्केट क्लोज होने से पहले आपको वीडियो मिल गया। यहां पे वीडियो में यही लिखा हुआ था कि भैया 24,200 के ऊपर nifty क्लोज करता है तो मार्केट में Gap Up प्लानिंग करेगा, पॉजिटिव वाइब करेगा। मार्केट पॉजिटिव ओपन हुआ। एडवांस वीडियो मैंने बताया बनाया और dear student now market good reversal, market गिर रहा था उस दिन और गुड रिवर्सल हुआ उस समय दो तीन बज के छब्बीस मिनट पे विदाउट हेजिंग नो बीटीएसटी, और परफेक्टली यहाँ पे BTST market gap up open होता है। और आज मॉर्निंग में भी आपको अपडेट कर दी थी, आईसीआईसीआई का अच्छा रिजल्ट आया था और इसी के साथ साथ मैंने मॉर्निंग में आपके लिए वीडियो बनाया कि क्या प्लानिंग कर सकते हैं, कौन सा लेवल टूटेगा तो कहां पे जाएंगे। 24,200 का गाइस लेवल टूटता है तो हमारा अपसाइड के लिए गुड मूवमेंट बनता है, अपसाइड के लिए परफेक्ट वर्क होता है मार्केट में डाटा। स्टार्टिंग के 10 बजे आज मार्केट ने, अगर आपको सीटीसी रूल्स पता नहीं है तो आपका एसएल हंटिंग किया होगा मार्केट ने। क्यों? क्योंकि सीटीसी रूल्स पता नहीं है। बिफोर 10 एम आज अगर आपने प्लानिंग की और सीटीसी को फॉलो नहीं किया तो आपका 100% कह सकता हूं कि आपने या तो अगर छोटे पॉइंट लेके कट कर दिया तो ठीक है, अदरवाइज आपका एसएल हंटिंग हुआ होगा। क्यों? मार्केट ऐसे ही चल रहा था। nifty यहां पे देखो साइडवेज ठीक ठाक Gap Up ओपन हुआ, यहाँ पे मार्केट में ठीक ठाक Gap Up ओपन कह सकते हो क्योंकि आज गाइस मंडे था तो मार्केट एक साइडवेज ओपन इसलिए होता है क्योंकि मैक्सिमम कोशिश यही करता है आ, मार्केट आपका प्रीमियम खाने की। पहले मार्केट क्लोज होने से पहले ही आपको बता दिया ready for gap up open market, और 8 बजे वीडियो बना के भी बता दिया, 3 बजे भी एडवांस में बता दिया। उसके बाद में हमने गाइस जो आईसीआईसीआई का गुड गुड Gap Up हुआ था, यहाँ पे देखो निफ, बैंक nifty का जो यहाँ पे लेवल था इसके ऊपर गाइस परफेक्टली हमें यहाँ पे टारगेट मिला है 24,000, यहाँ पे 450 का एक परफेक्टली टारगेट था जो कि अपने को मिला है nifty के अंदर। BANKNIFTY भी बुलिश हुआ अपसाइड गुड मूवमेंट किया, Finnifty भी गुड मूवमेंट किया, लेकिन mid cap nifty ने अपना प्रीमियम मीटिंग किया गाइस। और nifty का अपसाइड का लेवल 24,315 का दिया हुआ था, ये एक्टिव होता है और गुड अप, अपसाइड मूवमेंट करता है। BANKNIFTY का अपसाइड के लिए 315 का दिया था, गुड मूवमेंट वर्क किया। mid cap nifty में ये 75 80 का जो गाइस मार्केट में 10-15 पॉइंट यहाँ पे मॉर्निंग में स्कैल्पिंग दिया। This is paper trade for educational, ये साफ साफ लिखा हुआ है ओनली स्कैल्पिंग। उसके बाद में हमने और यहाँ पे प्लान किया था nifty का, यहाँ पे इसने भी 10 15 20 पॉइंट के लिए स्कैल्पिंग मूवमेंट दिया, मार्केट स्कैल्पिंग अच्छा कर रहा था। और उसके बाद में गाइस हमने यहाँ पे मार्केट साइडवेज हो गया और नाउ उसके बाद में गाइस एक अपसाइड का BANKNIFTY में भी हमने प्लान किया, BANKNIFTY में प्लान किया जो कि गुड मूवमेंट किया, गुड मूवमेंट किया जो कि एक अच्छा यहाँ पे आपको अपसाइड के लिए मूवमेंट देखने को मिला। और अभी हमने एक अभी आ, मार्केट के अंदर अभी नाउ आपको लेवल्स भेजे थे परफेक्टली, और अभी हमने और प्लान किया फॉर educational पेपर ट्रेड का। खराब मार्केट होने के बावजूद भी गाइज आपको इतना सपोर्ट किया, मुझे नहीं लगता कोई करता होगा। यहाँ पे हमने अगेन प्लान किया और यहाँ पे गुड मूवमेंट अगेन अपने को स्कैल्पिंग अगेन लिखा हो कि भाई स्कैल्पिंग डे है आज, ज़्यादा कुछ लालच नहीं करना है। और अब नाउ मैं बना रहा हूँ आपके लिए एडवांस वीडियो, और ये परफेक्टली बताया कि भाई यहाँ पे अगर रिटेस्ट ले लेता है तो अपन इस तरह से और डाउन की तरफ जाएंगे, अदरवाइज इग्नोर करेंगे। तो गाइस लर्निंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी के लिए दिवाली ऑफर, दिवाली धमाका गुड आपके लिए गुड न्यूज़ लेके आ रहा हूँ, बहुत जल्दी टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। ये अपना टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना। एडवांस वीडियो है गाइस, पूरा वीडियो को देखना तभी समझ में आएगा। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। पचास हज़ार सब्सक्राइबर होते ही आप लोगों के लिए मैं लेके आने वाला हूँ गिव अवे, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। मार्केट आप काफ़ी अच्छा था, आज का डे अच्छा था, खराब नहीं कह सकते, लेकिन कुछ लोगों का एसएल हंटिंग हुआ होगा। यहाँ पे देखो nifty ने अगेन हेड एंड शोल्डर बनाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अभी मैं आपको 15 मिनट टाइम फ्रेम पे लेके जाने वाला हूँ, आपको मजा आने वाला है एज पर 15 मिनट टाइम फ्रेम। तो पहले मैं अभी आपको गाइस डे टाइम फ्रेम मैंने आपको बोला था कि भाई मार्केट का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है चौबीस हजार का, चौबीस हजार का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के साथ मार्केट गुड रिवर्सल हुआ। यहाँ पे एक बुलिश हरामी कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है, बुलिश हरामी कैंडलस्टिक बना रहा है। हमें एक पावरफुल कैंडल और चाहिए। मार्केट 24,500 के लेवल को तोड़ेगा तो ही अपन अपसाइड के लिए प्लान करेंगे, अदरवाइज हम अपसाइड के लिए ट्रैप नहीं होंगे, इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगर मार्केट के अंदर nifty के अंदर, साथ ही BANKNIFTY की बात कर लेते हैं, BANKNIFTY वही वापस अपने जोन में आ गया गाइस, इस जोन में 50,000 का लेवल तोड़ नहीं पा रहा है। अब हम बात करते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे और ग्लोबल मार्केट पे, और Finnifty की कल एक्सपायरी है, तो वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ग्लोबल मार्केट की बात करता हूं तो गाइस ग्लोबल मार्केट के अंदर यूरोपियन मार्केट एक साइडवेज बुलिश है और डाउ जोन्स 180 पॉइंट के आसपास बुलिश चल रहा है। एंड nifty की बात करते हैं तो गाइस ध्यान से सुनिएगा, आपको मैंने पहले ही बोला था कि nifty अगर 60 के बाहर निकल जाता है, यहाँ पे मॉर्निंग में गया था, ये जो मार्केट यहाँ पे मूवमेंट किया था बुलिश था और अपने को अपसाइड में गुड मूवमेंट दिया nifty ने, ट्रेंड लाइन को टच किया और फिर जाके मार्केट एक रिवर्सल हो रहा है यहाँ पे। अब हमें क्या प्लान करना है आज के लिए nifty में, अगर हमें बीटीएसटी प्लान करना है तो क्या प्लान करना है भैया, ध्यान रखिएगा गाइस, दिस इज 18 ईएमए, ये पावरफुल ईएमए है। जब तक ये, जब तक ये मार्केट इसका आज का हाइट नहीं तोड़ देगा, हम अपसाइड के लिए ट्रैप नहीं होंगे, अपसाइड के लिए प्लान नहीं करेंगे। और आरएसआई थोड़ा सपोर्ट नहीं कर रहा, आरएसआई वापस 60 और 40 के बीच में आ गया है, इसके बीच में आ गया, तो गाइस थोड़ा सा रिस्की रहता है। और अगर ये मार्केट 360 का 350 का लेवल तोड़ के डाउन साइड की तरफ आ जाता है तो हम ये कह सकते हैं कि साइडवेज गैप डाउन की तरफ प्लान कर सकते हैं। तो बीटीएसटी को आज फुल्ली अवॉइड करेंगे, फुल्ली अवॉइड करेंगे बीटीएसटी को, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। nifty अभी लेवल्स नहीं बना रहा है बीटीएसटी के लिए, अगर स्टॉक में लेवल्स बनेंगे तो मैं जरूर लूंगा, स्टॉक में कुछ चीजें बन रही है, सेटअप बन रहा है स्टॉक में, मैं जरूर लूंगा, स्टॉक बीटीएसटी प्लान कर रहा हूं आज। और nifty गाइस अगर ये आज का हाई तोड़ देता है तो हम अप Gap Up के लिए बीटीएसटी ले सकते हैं अगेन आज के जैसे, अदरवाइज मैं इग्नोर करूंगा बीटीएसटी को। और विथ 60 अपना आरएसआई क्रॉस करेगा तो ही मैं बीटीएसटी का प्लान करूंगा, अदरवाइज मैं इग्नोर करूंगा गाइस। ओके, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। 24,500 का लेवल ब्रेक होगा तो ही अपसाइड के लिए, और 24,350 का लेवल होगा ब्रेक तब डाउन साइड के लिए। This is for educational support, कोई पेड ग्रुप नहीं है गाइस, ये एजुकेशनल सपोर्ट है, फुल्ली याद रखिएगा। और जब तक लेवल एक्टिव नहीं होता है हमें कुछ प्लान नहीं करना है, इस चीज को, इस बात को माइंड में फिट करके रख लीजिएगा। बात करते हैं BANKNIFTY की। BANKNIFTY गाइस यहाँ पे टॉप पे भैया हेड एंड शोल्डर की तैयारी कर रहा है। अगर ये हेड एंड शोल्डर की तैयारी कर रहा है तो हो सकता है गाइस जहां पे आज मार्केट ओपन हुआ है वहीं पे कल ओपन होने की तैयारी कर सकता है, साइडवेज नेगेटिव ओपनिंग की तैयारी कर सकता है, लेकिन ऊपर नहीं जाना चाहिए क्योंकि 200 ईएमए के डाउन है, थोड़े बियरिश हैं। उसी के साथ साथ आ, मार्केट के अंदर गाइस इंपॉर्टेंट जो है सपोर्ट इक्यावन हज़ार का, इक्यावन हज़ार एक सौ का सपोर्ट है, इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। ये सपोर्ट है, मार्केट सपोर्ट पे ओपन हो सकता है चाहे तो, लेकिन ये लेवल ब्रेक करेगा नहीं करेगा। लेकिन हम यही कहेंगे कि मार्केट आज जो आज का हाई और लो के बीच में ही BANKNIFTY कल ओपन होगा। BANKNIFTY कल इसी रेंज में ओपन होगा, याद रख लीजिएगा। आज के हाई और लो में ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा Gap Up बहुत बड़ा गैप डाउन, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ट्रैप कोई नहीं होंगे। एज पर 15 मिनट यहाँ पे थोड़ा हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न बना रहा है, यहाँ पे रीटेस्ट होके डाउन साइड गिरता है तो अपन डाउन साइड व्यू करेंगे और यहाँ से रिवर्सल भी प्लान हो सकता है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। ट्रैप नहीं होना है जब तक ये लेवल्स ब्रेक नहीं होंगे। और डाउन साइड के लिए गाइस ये गैप फिलिंग अपने को कल भी मिल सकती है, हो सकता है BANKNIFTY की एक्सपायरी के दिन परसों भी मिल सकती है, दोनों में से कभी भी मिल सकती है। ये लेवल्स रहेंगे BANKNIFTY के।
आरएसआई की बात करता हूं BANKNIFTY में, आरएसआई यहाँ पे 52 पे चल रहा है, आरएसआई सपोर्ट नहीं कर रहा है। आरएसआई ने भैया साढ़े बारह बजे ही इसको बोल दिया, हाथ खड़े कर दिए कि भाई मैं तेरे को सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, जब तक ये 60 के ऊपर सपोर्ट नहीं करता आरएसआई हम प्लान नहीं करेंगे। इसी के बाद बात करेंगे गाइस BANKNIFTY जो भागा था उसका रीजन था आईसीआईसीआई बैंक का अच्छा रिजल्ट आना, और अच्छा रिजल्ट आया उसके बाद अब आईसीआईसीआई यहाँ पे रिवर्सल हो रहा है और आईसीआईसीआई रिवर्सल हो रहा है तो BANKNIFTY भी यहाँ पे सपोर्ट किया। एचडीएफसी बैंक तो पूरा साइडवेज था, आज पूरा साइडवेज था। एसबीआई ठीक अच्छा मूवमेंट किया, कोटक ने नेगेटिव अभी 15 पॉइंट चल रहा है, ये भी negative. IndusInd bank good reversal हुआ और रिवर्सल होने के बाद वापस गाइस अपना एक इस जोन पे वापस आ गया है। तो जब तक बढ़िया डे टाइम फ्रेम पे हमें कुछ बढ़िया रिवर्सल नहीं मिल जाता हम प्लान नहीं करेंगे। इसके अंदर बात करते हैं Finnifty की। Finnifty की है भैया कल एक्सपायरी, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो डाटा है गाइस वो है Finnifty का। कचरा सारा रिमूव करता हूँ Finnifty के अंदर। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे ये इंडिकेटर का वीडियो आपके लिए आने वाला है। यहाँ पे देखो सेलर्स बैठे हैं इस लाल लाल पे, यहाँ पे बायर्स बैठे हैं, ये आपको फ्राइडे को ही बता दिया। तो जिस लोगों ने इस इंडिकेटर को देख के प्लान किया और साठ के साठ के ऊपर जाने की तैयारी कर रहा था ये, तो Finnifty तो ऑलरेडी आपको Gap Up के लिए बता दिया और परफेक्ट यहाँ पे टारगेट दिया Finnifty ने। अगर फ्राइडे से अगर आपने यहाँ पे प्लान करके रखा है कैंडल बुलिश क्लोज होने के बाद, तो गाइस 400 पॉइंट का मूवमेंट देके आया है Finnifty. कल है भैया इसकी एक्सपायरी और ये आज ही मूवमेंट कर चुका है, आज ही इसने अपना काम कर दिया है। तो 200 ईएमए को मार्क करके रखिएगा, 23,830 का एक लेवल इंपॉर्टेंट है गाइस, ये मार्क करके रखना। इसका लेवल तोड़ के डाउन साइड क्लोज होता है तो हमारा बीटीएसटी डाउन साइड प्लान हो सकता है, अदरवाइज हम बीटीएसटी प्लान नहीं करेंगे। और याद रखिएगा अगर ये डाउन साइड के लिए कल अगर मार्केट साइडवेज ओपन हो जाएगा, डाउन साइड आता है तो गाइस पहला जो अपना टारगेट रहेगा वो रहने वाला है आपका 200 ईएमए के बाद में 23,770 का, और नेक्स्ट जो टारगेट रहेगा गाइस वो है 23,700 का, और उसके बाद इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ पे है, आप देख सकते हैं 23,600, 23,560 पे। अपसाइड के लिए हम जब तक नहीं फंसेंगे इस, आज जब तक इस रेंज में रहेगा गाइस हम प्लान नहीं करेंगे। 24,050 के बाद मार्केट एक परफेक्ट यहाँ पे बुलिश मूवमेंट बनाएगा तो ही हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे, अदरवाइज हम नहीं फंसेंगे। ये एक साइडवेज जोन है, जब तक मार्केट अगर आज इस जोन में रहता है तो मैं बीटीएसटी प्लान नहीं करूंगा, ना BANKNIFTY में ना Finnifty के अंदर, क्योंकि ये अपनी रेंज के अंदर है। mid cap nifty भैया एक ऐसा साइडवेज हो गया, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि जीरो टू हीरो हम तभी करेंगे जब अच्छा मूवमेंट मार्केट में देखने को मिलेगा। जब तक अच्छा मूवमेंट नहीं देखने को मिलेगा हमें बीटीएसटी सॉरी अपने जीरो टू हीरो नहीं करना है। और देखो गाइस मार्केट पूरा साइडवेज था, आप खुद देख लो क्या जीरो टू हीरो का डे था, नहीं था गाइस। तो कमजोर है, हो सकता है कल रॉकेट बन जाए, कल कर सकता है मार्केट में मूवमेंट, लेकिन आज ये नहीं करेगा। और अब 3 बजने वाले हैं गाइस और एडवांस वीडियो है, this is for educational, तो ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि आप तुक्के में तीर चला लो। तीन बज के पच्चीस मिनट का मेरा मैसेज जरूर देख लेना। Okay guys, thank you.